हम बात कर रहे हैं TATA POWER की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो स्टॉक ने हमको तीन परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ क्लोजिंग दिखाई है। market के गिरावट के साथ बड़ी गिरावट दिखाई थी TATA POWER ने। 370 के लेवल पर सपोर्ट लेकर बाउंस बैक किया है और बाउंस बैक किया है तो हम देख सकते हैं लगातार हमको तेज़ी दिखाता नज़र आ रहा है। जंप के बाद गिरावट आई तो अपने लो को ब्रेकडाउन नहीं किया, अगेन जंप पर हाई ब्रेकआउट, अगेन छोटी मोटी गिरावट, अगेन जंप और हाई ब्रेकआउट। इस बाउंस बैक के साथ हम देख सकते हैं स्टॉक जहां रिजेक्शन फेस करता नजर आया था 440 का लेवल, इसको ब्रेकआउट करके इसके ऊपर क्लोजिंग दिखाता नजर आ रहा है 440 के ऊपर। यहाँ से TATA POWER अब हमको और तेज़ी दिखाता नज़र आ सकता है। तो जिस लेवल को ब्रेकआउट किया है 440 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। ब्रेकडाउन कर जाता है तो तगड़े सपोर्ट का रोल प्ले करेगा 420 का लेवल, ये तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा। यहाँ से देख सकते हैं जो बड़े पिलर से वो 370 के लेवल पर इंटर हो चुके हैं। लगातार हमको तेज़ी देखने के लिए मिल रही, छोटी मोटी गिरावट के साथ अगेन बायर्स एक्टिव होते हुए नज़र आ रहे और स्टॉक हमको अप ट्रेंड में नज़र आ रहा है। टारगेट की बात करें तो इमीडिएट टारगेट 450 का लेवल, जहां स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया था, इसको ब्रेकआउट कर गया तो तगड़ा रेजिस्टेंस फेस करेगा 460 के पास, जहां से स्टॉक ने हमको गिरावट दिखाई है, बड़ी गिरावट दिखाई थी। इससे पहले भी स्टॉक ने हमको 460 के लेवल से 400 तक का फॉल दिखाया था। अगेन बाउंस बैक हुआ तो सेम लेवल पर ही रिजेक्शन लेकर गिरावट दिखाई। तो इसके आसपास 460 के आसपास थोड़ा सा अवेयर रहना है, इसके ब्रेकआउट का इंतज़ार करना है। पोजीशंस बनाने के लिए ब्रेकआउट का इंतज़ार किया जा सकता है, सेफ एंट्री के लिए कह रहे हैं हम। 460 का लेवल अगर ब्रेकआउट होके स्टॉक सस्टेन हो गया तो फिर वैसे कंडीशन में अगला टारगेट 470, इसको ब्रेकआउट करके 480 और फिर 500 तक के भी टारगेट TATA POWER में हमको शॉर्ट टर्म में देखने के लिए मिल सकते हैं। यहाँ से TATA POWER हमको तेज़ी दिखाता नज़र आ सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।